ब्यूटी दी के भाई की शादी थी और यहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा डांस किया था और यही डांस करते करते ब्यूटी दी की नेल जो थी वो टूट गई थी। तो अगले दिन सुबह को ही हम लोग निकल गए थे नेल को रिमूव करने के लिए क्योंकि ब्यूटी दी को थोड़ा थोड़ा पेन हो रहा था। मैं बस अपने फ्लैट से ब्यूटी दी के फ्लैट जा ही रही थी और यहाँ पे मैडम आ गई और आप लोग थोड़ा सा मुफ़्त में डांस भी देख लो। तो हम लोग मॉल जा रहे थे और मॉल में हम सिर्फ़ तीनों ही जा रहे थे, मैं, ब्यूटी दी और अरबाज भैया। पहुँचने के साथ ही साथ हमें दिया गया welcome drink, जहाँ पे मैंने और ब्यूटी दी ने कॉफ़ी लिया था और इधर हमारी कॉफ़ी पीते पीते भैया का हेयर कट स्टार्ट भी हो गया था और भैया इतने मज़े ले रहे थे कि वो तो सो ही गया। और गाइज़ यहाँ पे मुझे भी एक प्रॉब्लम हो रही थी। सुबह से उठने के बाद मेरे नेक पे इतना ज़्यादा पेन हो रहा था कि मैं राइट साइड पे मुड़ भी नहीं पा रही थी। फिर नेल को रिमूव करने के लिए हम गए थे नेक्स्ट फ्लोर पे। फिर उन्होंने नेल को रिमूव करना स्टार्ट कर दिया था और नेल को रिमूव करने के बाद पता चला कि नेल में बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुकी थी। लास्ट वाला फिंगर जो हमारा होती है उसका नेल बीच से टूट गया था। ब्यूटी दी को बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था और वहाँ पर जो दीदी थे उन्होंने बोला कि इस नेल को छोड़ के आप बाकी नेल पर पेंट लगा सकते हो। फिर नेल पेंट लगाना भी डन हो गया था और हम लोग वहाँ से निकल गए थे साड़ी खरीदने। जितनी भी साड़ियाँ थी सारे बहुत अच्छे थे। फिर हमने एक एक करके ट्राई किया और हम लोग कंफ्यूज थे कि कौन से वाला ले। फिर हम लोग भैया के पास आए और आने के बाद देखा भैया का हेयर कट डन हो गया था। सो आखिर में मैंने सोच ही लिया कि चलो थोड़ा सा मसाज ले ही लेते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था मुझे। मुझे ज़रा सा भी आइडिया नहीं है ये पेन क्यों हो रहा था। शायद रात को ही सोने में मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया था, लेकिन मसाज लेने के बाद मुझे बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील हो रहा था। फिर ब्यूटी दी और भैया पेडिक्योर भी करवा रहे थे और ब्यूटी दी को गुदगुदी हो रहा था तो ब्यूटी दी का फेस देखो। भाई पैरों में तो मुझे भी बहुत ज़्यादा गुदगुदी होता है, अगर आपको भी होता है तो कमेंट करो। फिर पेडिक्योर खत्म होने के बाद हम लोग फिर से चले गए थे कुछ शॉपिंग करने के लिए और शॉपिंग करते समय देखो हम लोगों ने शॉप पे क्या किया। यहाँ पर शॉप के जो भैया थे वो हमें टॉफी दे रहे थे तो ब्यूटी दी ने उनसे मज़ाक में पूछा कि ये फ्री का है तो उन्होंने हाँ बोला। फिर ब्यूटी दी ने सारा टॉफी अपने हाथों में उठा लिया। और सबसे मज़ेदार बात तो ये थे कि लास्ट में उस भैया ने ये सारी टॉफी लेने के बाद भी एक्स्ट्रा टॉफी भी हमें दिया था। और फिर भैया ने मुझे शूज़ भी गिफ्ट किया था, इसलिए thank you भैया। क्या भैया का फेस देख के आप लोग ये गेस कर सकते हो कि भैया ने लास्ट में क्या बोला था? और अगर आप लोगों ने गेस कर लिया तो कमेंट करो। तो आज का दिन हमारा यहीं पे खत्म होता है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना और प्लीज़ मेरे पेज को फॉलो कर लेना। मिलते हैं बहुत जल्द किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।